नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत हैं दोस्तों आज का यह वीडियो आप शबी के लिए बहुत ज़्यादा महत भुन और बहुत ज़्यादा खाश रहने वाली है इसलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें और सुरू से कर अंत्र तक जरूर देखिएगा कि दोस्तों इस वीडियो में आपको काफी कुछ जानने और काफी कुछ शीखने कुम लेंगे दोस्तों आपको बता दी कि आप शी बड़ा कोई मुर्ख नहीं होगा अगर आप पनी जुनकाल में इन व्यक्तियों पर भरुशा कर रहे हैं ज जियां दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि आपकी राशी की ही एक एशी खाश्यत है आपको दिखावा करना बिल्कुल भी पशन नहीं आता जियां दोस्तों आप लोग जो है दिखाव में नहीं आते हैं और नहीं दिखावा करते हैं और दोस्तों इसका एक रीजन यह भ इसलिए दोस्तों आप लोग जो है जादा दिखावा और खुशी जाहिर नहीं करते इस विशादे दोस्तों आपको बता दी कि आप लोग अपने वैभार में बहुत ही मंदार रहते हैं इसलिए शारी गर्ष जो है आपकी नेचर को पशंद करती है और आपको यह लग्यां भ बिल्ड में होती है और दोस्तों जिन में ज्यादा एक्टिटूर भी नहीं होती है दोस्तों आप लोग दिल के इतने अच्छे होते हैं कि आप लोग दोस्तों की खुशी में अपनी खुशी देखते हैं शाथे दोस्तों आपको बता दे कि आप लोग दोस्तों को पहले करशिद होते हैं एक बाद आपकी और है कि आप जब भी दुख होते हैं तो दोस्थों आप लोग किशी जय भी अपने दुख का कारण जल्दी नहीं बताते आप अपनी अपना जो दुख है जल्दी किसी से भी सेयर या परियों के साजा नहीं करते हैं और चुप चाप आप अकेले बेट कर अपना आशु बहाते हैं दोसों आप हमें कमेंट करके बताईएगा कि दोसों ये जो बाते हम आपको बता रहे हैं क्या या सच है या फिर नहीं दोसों कमेंट करके आप अपना नेचर जरूर बताईएगा और दोसों इसक लोगों को अपने करीबी लोग ही जो है वो ज्यादा तर कष्ट देते हैं दोस्तों एक बात पर गौर करिएगा कि बाहर की लोगों से तो आप निकटने पड़ लेंगे बाहर की लोग अगर आप से आपको चोट पहुंचाए तो दोस्तों का श्रमना आपको कर लेते हैं लेक आपका बहुत बार अपमान विवा है आपकी मान श्रमन को अपने ही लोगों ने बहुत बार ठेज पहुंचाई है लेकिन दोस्तों आज हम आप शी एक शवाल कर रहे हैं जो आपके शाथ हो रहा है आकिर आपके शाथ होता ही रहेगा अगर हां तो दोस्तों कब तक होता र feeling की कदर नहीं होति आपके जिवन में अभित तक आपको अश्रपलता नहीं मिल पाई है जिसके लिए आप कारी कर रहे हैं जिसके लिए आप जी रहे हैं जो हर चीज में शंगर्ष का स्वामना करना पड़ता है आपका हर काम Package पूरा होता है आपको जो चीज प्राप्त हुई है वह भी बहुत संगर्ष और आपकी कड़ी मेहनत से ही आपको प्राप्त हुई है दोसों आपने किशी से भी अपने किशी और दोस्तों आपको थोड़ी शी सफलता क्या मिल जाती है आपको नीचे गिराने की कोशिस करने लगती है पिछले कुछ शालों शेओ आपकी आरत्री सेथी में भी भरी गिरावट आई है ये दोस्वों आपको बिटा दिए कि आपका जिवन मानो पूरी तरह ने बिखर गया है दोस्वों आपको मैं बताना चाहूँगा कि लोगों में, लोगों ने मन कभी भी आपको नहीं पोछा आपको मान समान नहीं किया उपर शे आप से यह लोग मिठा मिठा बात करते हैं लेकिन अंदर शे ही यही लोग आपके उपर क्या करते हैं यह तो आपको खुद पता ही होगा जिया दोसों आप भी इनके बारे में अच्छी तरीके से जानते हैं दोसों यह लोग अंदर शे आप शे नफरत भी करते हैं दोसों इसका यह यह कारण हो शकता है कि आप लोग जो होते हैं वो बहुत ही शाफ दिल के होते हैं जिया दोसों आप लोगों की जो भी बात होती है वो बिल्कुल ही शाफ शाफ मुझ पर होती है लेकि दोसों आप अपने अंदर दिल में आप कोई भी बात नहीं रखते और इसी वयवार के चलते लोग आपको अंदर ही अंदर पशन नहीं करते। दोस्तों मैं आप शी कहना चाहूँगा कि आप यह आदत को बिलकुल भी ना बदलें। दूसरी लोग चाहे किसी तरह हो लेकिन दोस्तों आप उपनी आदत बिलकुल ना बदलें। क्यों दोस्तों आपकी यही आदत आपको लोगों से अलग बनाती है। आप पर हमेशा से लोग अलग अलग इंजाम भी लगाते हैं। आपने जिसको अपना मान शमान दिया है। उन्होंने ही आपको टाइम टाइम पर शाथ छोड़ा है। दोस्तों आप हमें कमेंट में बताईएगा क्या मैं गलत बुलाओं। आपने जिनका भी शाथ दिया है। आज वह आपके शाथ खड़ा है। क्या वह आपको पुछता है क्या वह आपकी मुश्किल समय में आपसे कंदी मिला कर खड़ा है क्या जियन दोस्तों इन शबी का जबा मिलेगा नहीं दोस्तों आप बिलकुल भी निराश ना हो दिल छोटा ना करें आपको हम बता दें कि आपके लिए जो आने वाला शमय होगा दोस्तों करहों की गोचर की सिती के शाथ बहुत अच्छा रहने वाले हैं और आने वाले शुमे में आपका भी जिवन पावश बदलेगा और आने वाले शुमे आपके लिए कुछ इस परकार चैंज होने वाली है जिसे दोसों आपकी जुनकाल में खुशियां ही खुशियां रहने वाली है जिसे दोसों हम आपको बता दें कि बगवान शिंटेव का अशिरबाद अब आने वाले श dicht आपके उपर बढ़ने वाले है एक बात या भी है दोसों ने आप जरूर ध्यान से सुनिएगा कि भगवान शिर्ण देब नियाय की देवता है जो लोग अनियाय करते हैं भगवान शिर्ण देब उन्हें कतई जहर वाले शाजाएं देती है जिनोंने भी आपके इशाथ गलत किया है जिनोंने भी आपका अपमान किया है और दोस्वब जिनोंने भी आपको ठेज़ पहुँचाई है दोसवब, उनका हिशाब बगवान श्र्डेव अवश करेंगे आपको श्रफ इतना करना है कि आपको एशाब लोगों शे दूरी बना कर रखने है जेहाँ दोसों इस बात को आप जरूर ठानले कि आप को इसे लोगों से बात बिल्कुल भी नहीं करनी है होशके तो आप इन शे अपना रिस्ता ही तोड़ दे जिया दोसों लेकिन अगर कोई एशी बात है कि आप एशी रिस्ता नहीं तोड़ सकते हैं आपकी बहुत करीबी लोग है यानि कि आपका भाई है आपका बहन है या फिर आपके शिसलाल पक्ष के कोई भी व्यक्ति ही क्य कर दें जा दोसों जितनी भी होशकिए कम से कम बात करें क्युक्त जाहिर शेलाध अब बहुत कुछ शेहन कर लिया है और दोस्तों शेहन करने के भी हद होती है और कोई लिमिट होती है कोई शीमा होती है शादी दोसों आपको बता दें कि जब ऐसे लोग आपसे तमिश्य बात नहीं करते हैं आपका दर्दर नहीं समझते हैं आपकी फिलिंग्स को ठेस पहुचाते हैं योग के हैं तो आपको मान शमान नहीं देते हैं तो दोस्तों ऐसे लोगों से आपको कुछ करना नहीं है, शिर्फ आपको इनसे दूरी बना कर रखनी है, जिया दोस्तों बात सित आपको इनसे बिल्कुल ना करना है, और साधी दोस्तों आपको बताती है, कि आपको निराश होने की कोई भी आफशकता नहीं है, तो दोस्तों आप मान लिजीए कि ये आपके जीवन की सीख है बांकी दोस्तों बगवान शर्देव आपके शाथ है और आपका कल्यान करने के लिए आपके सबी कारियों में शुक्ता दिनायन के लिए बगवान शर्देव आपके कारियों में आपके शाथ रहते हैं ये दोस्तों बिलकुल ये आप सच्चे मालसे जिसकार बगवान शनदेव को याद करते हैं। ये परकार आप उन्हें हमेशा याद कीजिएगा। तो ये आ हमेशा शुब्रकार आपको देने वाले होंगे। दोस्तों अंत में आप शिबस यही निवेदन है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब किजिएगा शाथी बेल आइकन को प्रेश करकी और परश लेट किर दिएगा जे दोस्तों इससे हमारी आने वाली वीडियो आप तो सबस से पहले भोचेंगी धन्यवाद